नमस्कार फेंड्स वीजा टू एक्स्प्लोर में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका होस्ट हरीश बाली इस समय हम जम्मू में बड़ी ब्रह्मना एरिया में हैं कुछ मैं आपको डिस्टेंसिस बताता हूं डेली से जम्मू लगबग 580 किलोमेटर दूर है शीरी नगर 270 किल किलोमेटर और कट्रा लगबग 50 किलोमेटर दूर है जब आप श्री माता वैशनुदेवी के दर्शन करने आएंगे तो आपको अगर कट्रा के लिए डिरेक्ट ट्रेन नहीं मिलती और आप जम्मू उतरते हैं तो यहां से आप टैक्सी ले सकते हैं रिल्वेस्टेशन से ब इसके साथ ही हम यहां पर खड़े हैं चलिए अंदर चलते हैं यहां पर बहुत कुछ है जैसे आप प्रॉपर लंच ले लीजिए यहां फिर मिठाई तो देखिए एक के बाद एक बहुत वराइटी है गोल गपे भल्ला पापड़ी भी दिखाई दे रहा है हमने अपने लि तीन किसन की चीज में एको साथ मिली है आलू और दही का आचार साथ में प्याज और कद्दू का आचार वेरी टेस्टी इसको एक्षिली में भटूरा नहीं बोल सकते क्योंकि इसमें दही या खमीर नहीं है लेकिन जो में चीज है वो तो मैदा ही है और हलकी सी ना अंदर स्टफिंग है पनीर और पिठी की यह मेरे को एकदम से कहाते समय ऐसास हो गया यह देख लीजिए अंदर की स्टफिंग आप एक और चीज में आपको बताना चाहता हूं कि जो हम पूड़ी खा रहे हैं इसको घी में तयार किया गया है जम्मू में हमारे आज के दिन के शुरुआत बहुत बढ़िया हुई है वेरी गुड वेरी टेस्टी हम लेक पहुंच चुके हैं पार्किंग में गाड़ी खड़ी कर दी है हमारी यहां पर मुलाकात भाई साब से हुई है यह इनकी शॉप है यह कितनी बड़ी लेक है सर जी इसका स्रॉंडी एरिया साड़े तीन किलो मेटर है स्रॉंडी एरिया में साथ टैंपल से हैं बाकि आपको चिडिया गर मिलेगा साथ में बीच में अच्छा और इसे बगारा मिलेगी जिए नैच्रोल लेक है कि मैनमेड है यह नैच्रोल लेक है नच्रोल लेक है नच अरे वाह बहुत मच्छी है यह आपे तो जबरदस्त देखो नीचे औरे मिलको तो लग रहा है यहाँ पर हजारों की तादाद में मच्छी होगी ले किनारे चलकर अच्छा लग रहा है यह जो रास्ता बना हुए ना इस पर हम चलते जलते हैं पूरे लेक का राउंड ले सकते हैं बार बार से यह टोटल साड़े तीन किलोमेटर का सरकंफ्रेंस है ऐसा धिरी धरी चलते रहेंगे तो एक सा गंटे में पूरा राउंड कर लेंगे और आज देखो स्कूल के बच्चे भी आयो है लोग पुरा-पूरा ग्र गुमते गुमते पता भी नहीं चला कि कब पांच बज गए हमने यहां दो घंटे बिताए यह जगा मुझे बहुत पसंद आ गई है फैमिली आउटिंग के लिए परफेक्ट जगा है चलिए अब हम यहां से जम्मू शहर की और चलते हैं मुझे मंसर लेकी ना अप्रोच रोट बहुत पसंद आई है अब देखो जैसे हम नीचे उतर रहे हैं न कितना अच्छा व्यू आ रहा है पहाड़ के बीच से गाड़िया निकल रही है धिरे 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 बहुत अच्छा लग रहा है यहां पर और हमने भी अपनी गाड़ 30 किलोमेटर का सफर तया कर लिया है इस समय हम नैशनल हाइवे पर ही रुके हैं इस जगा का नाम है ठंडी खुई आप देखो कितने सारी गड़ी हैं यहां पर खड़ी हुई है यहां पर सामने शॉप है वहां चलके यहां की फेमस बर्फी खाते है अच्छा बड़ी दूर अच्छा ब्रफी हमारे को आप दो पीस देच थो कितने हैं दो पीस बीस रुपे त्रीक है यह बर्फी आप किस से बनाते हो मवा देसी दूद कि होता है वेरीकुष मैंने वाही से समझा यह कुऊ इसमें गर्मियों में बहुत थंडा पाने निकलता है और सर्दियों में ग मावा अधिट बेस्ट माइट यह बोलों को बड़ी एपेडा खाते नम आलमूस्ट वैसे स्वाज आरा है और यह बहुत पॉपुलर है सामने शॉप है जिस पर लिखा हुए ओल्ड इस गोल्ड वहां भी बर्फी मिल रही है और यहां पर भी लोग पकोड़े बर्फी सब खा रहे हैं इंजॉय कर रहे हैं चलिए अब हम जम्मू शहर की ओर चलते हैं इंफेक्ट आज हम अपने होटल जा रहे हैं आज के दिन की ज आज के दिन के शुरुवात हम अमर महल म्यूजियम देखकर करना चाहते थे अभी हम यहां पर पहुंचे तो हमें रिलाइज हो आज मंडे है वीकली ओफ यहां की जो में अट्रेक्शन है वो है राजागा सिंगासन जो सोने से बना हुए जिस पर लगबग एक क्विंटल सो होना है तो काफी टूरिस्ट वो भी देखने आते हैं साथ में यहां पर चांदी का पलंग और भी काफी कुछ है म्यूजियम में जो हमने मिस कर दिया म्यूजियम के साथ ही हरी निवास है इस हरिटेज प्रॉपर्टी को होटल में कनवर्ट किया गया है मैंने अंदर जाके पता लगा है double occupancy room यहां पर जो starting tariff है वो है 6600 डिस्काउंट करके आपको four and half thousand या five thousand रूबी में मिल जाता है जिसमें breakfast include रहता है रूम काफी अच्छा है spacious और रूम के बाहर जो balcony है वहां से आपको तवी नदी का व्यू काफी अच्छा दिखाई देता है अच्छा लगा यहां पर आके अब हम चलकर कुछ खाते हैं अब हैं अब हम पंच तीर्थी में आएं सामने आप देख रहे हैं परस राम ढाबा यहां पर जा रहे हैं हम यहां का सुनाए खटा मीट बहुत है लोजी थाली आ चुकी है, खटा मीट, हमें आने के बाद बता चला है, यहाँ पर यखनी की ग्रेवी भी फेमस है, यह दिख रहे हैं, साथ में कद्दू की चटनी मिलिया और सेलेट, तरिफिक, मैं आपको क्या बताऊं, इतना जबर्दस टेस्ट है, कि आप सॉफ्टनेस देखो मीट की, कितना आसानी से ऐसे फ्लेश ब्रेक हो गया, इसमें जो सबसे बड़ी हा टेस महसूस हो रहा ना खाते समय, वो है अनार दाने का, क्योंकि खटा सुसी की है, लेकिन सिर्फ अनार दाना नहीं है, इसमें बहुत कुछ है, जो अल्टिमेट लेवल पे कुकिंग में इस्तमाल किया गया है, आज जो यहां पर मीट का मैं टेस्ट नजॉय कर रहा हूं है, यह बहुत जबर्दस, एक लिजंडरी जगा है और सामने अब देखिए, जो कुकिंग यहां पर मीट की जाती है, वो पीतल के बरतन में की जाती है, तो पुराने जितने फूड जॉयंट्स हैं, जो बहुत साल पुराने हैं, तो वहां मैं हमेशा नोटिस करता हूं, वो लोग पीतल यूस करते हैं, और इतनी देर के अंदर मैं रोठी तो खाना भूली गया था, यह है जी यखनी की ग्रेवी, यखनी की ग्रेवी है न, बहुत जबरदस्त, दही में इसको तयार किया गया है, इसमें धनिया भी है, पुदीना भी है, उपर थोड़ा सा बटर भी है, बहुत कुछ है और बहुत डिफ्रेंट है, कद्दू की चट्नी में टेस्ट करना भूली गया था, थोड़ी सी मीठी ग्रेवी लगाएंगे और कद्दू की चट्नी। सुपर इस ग्रिवी में खटास और कदू की चटनी के अंदर काफी सारी हरी मिर्च बेतरीन कॉम्बिनेशन दन्यवाद बहुत जबरदस्त आज जो मैं यहाँ पर टेस्ट एंजॉय कर रहा हूँ न यह मेरे को सालों साल तक याद रहेगा आज जो पिनिश करते हैं फिनिश करने के बाद मैं यह ओनर से कुछ आणूगा कि कैसे इसको तयार करते हैं यह शौप मेरे ग्रैंसादन स्टार्टी में इसमें जो मेन फ्लेवर रहा है वो कुले की धुनिगा आता है जिसे एक स्मोकी सा फ्लेवर आता अपको अलग सा रोमा आता है और भाई तीन बे तक आपको खटा में यहां पर मिलेगा उसके बाद यह शाम को साथ बेजे से हम स्टार्ट करते हैं और चिकन के अटम प्तिया मटन के अटम बहुत काम होती है उस टाइम के अभी हम यहां से 10 मिनिट का सफर करके पैदल जा रहे हैं एक और फेमस इट्री है जलियांती हट्टी चोग चबुतरा से 10 मिनिट पैदल चलकर हम जलियांती हट्टी आ चुके हैं भाई सापने पास सुन मिलेगी नहीं मिलेगी और आपका क्या फेमस है फेनिया कटलमे अच्छा फेनिया कटलमे बनते हैं फुगा क्या होता है फुगा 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 उसको बोते है तिल की ब तिल की बर्फी बनती है माव और तिल से वो है अपने बस है उच्छा हमें थोड़ा सा बो दे दीजे और कटलमे कटलमे एक वो भी दे दीजे और को बहार से तिल धिकाई नहीं दे रहे हैं तो मेरको रग़ा तिल हलका रहेगा लेकिन तिल का बड़ा खूसुरस वाड है व पूरा में टेस्ट तिल का इसके अंदर, बहुत बढ़िया यह कदलंबे, मैदे और गी से तयार किया जाता है देखने में लगती हल्की है, पांचे बीज कालो, एक कब चाय पिलो, बहुत बढ़िया नाष्टा हो जाएगा, मतलब इवनिंग स्नाक हो जाएगा जल्यादी हट्टी के सामने हमें एक शॉप में आए है, यहां राजमा देख रहे हैं, दो किसम के राजमें इनोंने दिखाए हैं यह कहा हैं जी, यह राजमा जो मैंने भी हाथ उपर किया ना, यह बधरवा के राजमा है, इसमें multiple shades हैं, एक uniform shade नहीं है हर राजमा में और यह राजमा जो देखने में सारे एक जैसे ही लग रहे हैं, यह कह रहे हैं जी, यह चाइना से आया है, यह चाइनीज राजमा है, और जम्मू में काफी शॉप में आपको चाइनीज राजमा भी मिलेगा, अब सवाल यह है, कि कैसे पेचान होगे कि यह बधरवा के है, एक कलर और एक ही साइस है, हम तो बधरवा नहीं जा पाए, मैं भी दुबारा कभी यहां पर आये, तो मैं कोशिश करूँगा कि बधरवा जाओं और वहां राजमा टेस्ट करूँ लाइव की स्वाद कैसा होता है, आप जा के बधरवा ने, आपको फुदर यापको यह नहीं मिल गया, आप बागों जाने की स्वादाई, थैंक यू सो मज़ सर, धन्यवाद, इस समय हम मोती बजार में सबजी मंडी के बाहर खड़े हैं, हम यहां पर आएं तरड देखने, यह देखिए जी तरड, हमारी मुलाकात यहां पर भाई साब से हुई है, यह आएं मंडी में, अगर आप दिखा सकते हो, तो यह हमें चल कर मंडी में भी दिखाएंगे, वैस अभी समीन में कितना नीचे होता है? तो इसको कैसे हम लोग फ्राई कर खाएंगे? अचार भी तन सकता है, और फ्राई भी हो सकता है, वेरी गुड जिस तरह से गोबी पालक हर्ज किसी के पास है उस तरह से यह चीज बहुत ज्यादा कॉमन लग रही है हम इसको गंट गोबी बोलते हैं तो यहां पर हमारे बोलते हैं कडम कडम बोलते हैं कडम कडम बोलते हैं यहां पर बहुत ज्यादा लोग खाते हैं इसको जम्मो कश्मीर के लोग सुबह भी शाम को यह चाबल के साथ खाते हैं बड़ा प्रैफरस देते हैं इसको देते हैं सब्जी को अच्छा यहां की लोकल बंडी का हमने राउंड कर ली है, बाकिस्तारी वेजिटेबस जो देखी वह तो कॉमन है, ये दौ-तीन चलते हैं. और थेंक्य वरी मच्च धन्यवाद वेलकम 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 तुम्स मोती बजार में पैदल चल रहे थे तो यहां पर हमने भाई साथ देखा बरतन कली कर रहे हैं तो भाई साथ यह तामबा और पीतल दोनों पर कली करते ना तब बड़े घर में आया करते थे कली करा लो और आजकल तो क्या है ना कली कराने वाखरते रहे हैं को पीशते हैं और थोड़ा सा पाउडर की तरह डाल देते हैं नीचे इनकी बटी जल रही है उस पे थोड़ा थोड़ा टिन लगाते हैं तो बरतन कली जो जाता है तो साल में दो बार तो कराना पड़ता है अगर रेगुलर आप तामभा या पीतल खाने में इस्तमाल कर रहे ह अचा यह नहीं तो नहान खराब हो जाता है अधीम बिमार हो सकता है एसेटिक सा हो जाता है अच्छा भाई साब धन्यवाद धन्यवाद अब हम पटेल बजार में फत्तू जोगन में एक शॉप में यहां पर बंटा भी मिल रहा है लेमन सोडा और साथ में इनके पास कलाड़ी कुल्चा भी है तो अब हमारे को एक चैहिए कालाड़ी कुल्चा वो कहने के बाद हम आपसे यह लेंगे बंटे वली बौतल जब सिम्रोली गए थे ना वहाँ पे खाया था वहाँ हमें मिली थी ब्रेड के साथ और यहां हमें मिल रहा है बन के साथ इसको यहां पे कुल्चा बूलते हैं यह अनारदाने की चट्नी और साथ में मीठी चट्नी अचा कलारी को वैसे थोड़ा नजदीक से देखेंगे यह ऐसे खिसता है चीज की तरह जो कलारी मैंने अभी से पहले समरोली में खाई थी उसमें खटास थी फर्मेंटेशन की स्मेल थी और एकदम डिफरेंट फ्लेवर थे एकदम डिफरेंट टेस्ट है यह कलारी में फ्रेशनेस लेवल है मतलब आज ही आज बनाई हो यह चीज एकदम अलग है मैंने वहाँ पर हमने ब्रेट के साथ खाई और यहां बन के साथ खा रहें इसको कुल्चा बोलते है यहां पर तो यह एकदम तो दो डिफरेंट चीजी है अब यह कहा पाना तो मेरे लिए मुश्किल है कि मेरे को वह ज्यादा पसंद आई है यह ज्यादा मैं इंजॉय कर रहा हूं लेकिन वह अपनी जग अच्छी थी और इसका टेस्ट अपनी जग अच्छा है बैसरब एक हमें यह बंटे वली बोतर भी देजिए एक ग्लास तोडा लेमन और उपर थोड़ा अलक से निम्बू डालका हमारा यह एपिसोड यहीं पर स्नाप्त हो रहा है आपको बाइब करने का समय आ चुका है जल्दी आपसे दुबारा मुलाकात होगी तब तक के लिए बाइबाइब थैंक्स फॉर यूर टाइब हुआ हुआ है